आद्रश्य कोई मंदिर परिसर ना न थी पंदिल्ली शहर नी जाहर जग्याओ ना छे जा अत्यारी G20 समीट माँटी ब्युटिफिकेशन नू काम गती माँचे जाहर जग्याओनी काया पलट थे रही छे जोकिया कामगीरी ने कारणी विवाद सर जायो छे दिलीना जाहर रस्तापन लगावामा आवेल्वा फुवारानों आकार बिलकुल शिवलिंग जिवो छे जैने जोता सोशल मिडिया मा लोकोई ते निसामे वांदो उठावियो छे अवेवाद धार्मिक लागनियों साथे पन चोड़ाई गयो छे आम आमले भाजपने आमादमी पार्टी सामसा में आवी गया छे आमादमी पार्टी पर शिवलिंग नो उपयोग सजावट माते करवानों आक्षेप करें छे तो आमादमी पार्टी नो कहवो छे कि दिल्ली मा ब्यूटिफिकेशन नो काम केंदर सरकार संभाड़ी रही छे आमादमी पार्टी मांग करीचे कि धार्बिक लागने दुभावा माटे भाजप लोकों ने माफी मांगे कल तक तो आप कह रहे थे कि दिल्ली सरकार ने कुछ किया यह नहीं सब केंदर ने किया आज आप कह रहे हैं कि यह दिल्ली सरकार ने कर दिया किसने भी किया हो पुलिस तो भरती जंता पार्टी की केंदर सरकार किये F.I.R क्यों नहीं दर्ज करा देते धार्मिक भावनाओं को ठेश पहुचाने के लिए, हिंदू धर्म का अपमान करने के लिए, अब तक दिल्ली पुलिस ने इसके ओपर F.I.R क्यों नहीं दर्ज की, F.I.R दर्ज होगी पता चल जाएगा, कौन से डेपार्टमेंट का काम है, कौन उस डेपार्टमेंट के मंत् जाले हैं, यह देश के लिए गौरफ का विशय है, उस अक्षण में जिस प्रकार के नॉन सीरियस बिजनेस आम आदनी पार्टी कर रही है, नॉन सीरियस व्यवहार आम आदनी पार्टी का है, मुझे लगता है, हमारे तरफ से सबसे अच्छा आचरन रहेगा कि उनको कोई उत्तर ही न दिया जाए, क्योंकि वो यही चाहते हैं, एटेंशन सीकिंग, क्रेडिट सीकिंग, और छोटी राजनीती वो यही चाहते हैं, G20 राजनीती की परीधी से बाहर है, it is outside the orbit of politics. वीरोन आधारे आप उपराजबाल समक्षपन माफी नी मांग करी रहे हुचे. तो LG के खिलाफ कारवाई होनी चाहिए, केंटोमेंट एरिया की सलक है, NHAI का प्रोजेक्ट है, नितिन गटकरी और LG ने इसका उधगाटन किया है, मेरा सवाल यह है कि सिव लिंगो का अपमान क्यों किया गया? गणावी रही चे. एवामा आ विवाद मां हवे शिवलिंग ना विवाद नो उमेरो थयो चे, त्यारी जोवुए रहे चे क्या मामलो आगर जता केवू स्वरूप धारन करे चे. ब्यूरो रिपोर्ट जी मिडिया.